लोग मंदिरों में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, गुरुद्वारे में जाते हैं, चर्च में जाते हैं, पूजा के लिए भगवाल खुश होंगे लेकिन मैं ये घोशना करता हूँ, कि भाई लोगों प्राक्रती खेती करनी शुरू करदो, भगवाल अपने आप प्रसन हुजेंगे कटई अपने आप प्रसन हुजेंगे, क्यों? मैं प्रमान के साथ इस बात को कहता हूँ तुम अब जो रासायनी खेती करते हो उससे तो तुम प्राणियों को मारने का काम करते हो और प्राक्रती खेती करोगे तो प्राणियों को जीवन देने का काम करोगे ये जो मनुश्य है ना इस जितना पाखंडी इस जितना ढोंगी एक भी प्राणी नहीं धरती हो असंख्य प्राणियों में इस आदमी से ज़्यादा धोंगी बनावटी दिखावटी कोई प्राणी नहीं तुम जे तो बहुत बोलते हो गुव माता की पूजा भी करते हो तिलक भी लगाते हो गंटी भी बजाते हो पर बेचारी दूद नहीं देती तो घर से भी बार निकाल देती हो गुव माता की जे हो गुव माता की ना दूद पीते ना गाय पाल तेर गुव माता की जे हो इसलिए मैं कहता हूँ हिंदू समाट धोंगी नंबर वन क्यों जा ना दूद पीते ना गाय पालते रगवमाता कीजे है हो जाएगी जे गवमाता को समझो जानो ये सही अर्थों में गवमाता है भगवान ने देशी गवमाता के बेट में आंतों में सुक्षम जिवानों की फैक्टरी लगा करके बेजा और हम क्या करते हैं ध्यान करो मैंने कहने एक ड्रम लिया एक सो सत्तर लिट्रूस में पाणी भर लिया च्छाई में रखा देशी गाय जो स्वस्थ गाय वो 24 घंटा में 8 से 10 किलो गोबर देती